फ्रेंड्स, चैनल में फिर से स्वागत करती हूँ। और आप लोग अभी तक ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज मैं ये वीडियो में बहुत इजी वे में homemade hair oil preparation करके दिखाऊंगी। आप लोग प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिए। वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए और उसके साथ एक कमेंट भी कर सकते हैं। आपके बाल ज़्यादा लंबा हो या छोटा, आप तो केयर करना चाहिए और ऑयलिंग करना बहुत ज़रूरी है। हेयर ऑयलिंग से बालों का अच्छे से नरिशमेंट होता है और तेज़ी से hair growth भी होता है। जो लोग शैम्पू करने से एक दिन पहले हेयर ऑयलिंग अच्छे से करते हैं उन लोगों का बाल जड़ से मजबूत होता है, सिल्की शाइनी भी बनता है। और जो लोग डैंड्रफ प्रॉब्लम से हमेशा परेशान रहते हैं उनका डैंड्रफ प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाता है, क्योंकि ऑयलिंग करने से बालों में मॉइस्चर आता है, ड्राइनेस कभी नहीं रहते हैं। ड्राइनेस की वजह से ही डैंड्रफ होते हैं और ये हेयर ऑयलिंग करने से हमारा स्काल्प हमेशा हेल्दी रहता है। आइए अभी ये homemade hair oil preparation शुरू कर लेते हैं। एक जगह में मैं टुकड़े हुए प्याज ली हूँ, मीडियम साइज का एक प्याज टुकड़ा कर ली हूँ। प्याज में ज़्यादा मात्रा में सल्फर होता है, वो हमारे बालों का पतलापन को दूर करता है। और उसके साथ मिलाना है एक छोटे चम्मच मेथी दाना। मेथी दाना हमारे बालों का डैंड्रफ प्रॉब्लम सॉल्व करता है और hair growth तेजी से कराता है। और उसके साथ मिलाना है एक छोटे चम्मच काला जीरा यानी कि कलौंजी। ये कलौंजी में एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल प्रॉपर्टीज है जो डैमेज हेयर को रिपेयर करने में हेल्प करता है। और एक मुट्ठी करी पत्ता यानी कि करी लीव्स मिलाना है। और ये करी लीव्स hair growth कराने के साथ ही साथ स्काल्प को हेल्दी रखता है। और एक टुकड़ा फ्रेश एलोवेरा को मैं बारीक टुकड़ा करके भी उसके साथ मिला रही हूँ। और ये एलोवेरा बालों को मजबूत बनाता है, सिल्की शाइनी भी करता है, डैंड्रफ प्रॉब्लम भी सॉल्व होता है। ये सब चीज हम मिला लिए हैं, पर homemade hair oil हम प्रिपरेशन करना है। ऑयल तो बनता है। मैं हमेशा आप लोगों को नारियल तेल यूज़ करने के लिए सलाह देती हूँ, यानी कि बोलती हूँ, मैं भी हमेशा नारियल तेल ही यूज़ करती हूँ। ये नारियल तेल भी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा काम देता है और आसानी से हर घर में नारियल तेल मिल जाता है। कोकोनट ऑयल यानी कि नारियल तेल हमेशा बालों को मॉइस्चराइज रखता है और जिन लोगों का ब्रेकेज हेयर की समस्या है वो सब भी दूर करता है। बालों का पतलापन और बाल झड़ना ये सब भी कम हो जाते हैं। नारियल तेल यूज़ करने से एनवायरमेंटल डैमेज यानी कि जो मौसम की बदलाव से हमारे बालों पर बुरा असर आ जाता है, ये सब प्रॉब्लम से बचा के रखता है। इसीलिए हमारे बाल तेज़ी से बढ़ता है और घना काला भी बन जाता है। ये जो Hair Oil अभी मैं प्रिपरेशन कर रही हूँ, गैस की जो फ्लेम है मीडियम से लो करके रखी हूँ और सभी चीज़ों को अच्छे से मैं उबाल दे दूँगी, यानी कि जब सब चीज़ों का रस अच्छे से ये नारियल तेल के साथ मिल जाएगा उसी तक हमको उबाल देना है। और तेल में यहाँ पे एक बार जैसे मैं बालों के लिए यूज करती हूँ उसी क्वांटिटी का ली हूँ। और आप भी आपके बाल कितना लंबा है, घना है, उसी हिसाब से एक दो बार के लिए ये जो क्वांटिटी सभी चीज़ों का थोड़ा कम और ज़्यादा ये सब भी कर सकते हैं, क्योंकि ये जो चीज़ है सब नेचुरल है और सभी चीज़ हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा काम देता है, कुछ भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो आप लोग उसी बात का ध्यान रखना और ज़्यादा जलाना नहीं, सभी चीज़ इसी तरह रहना चाहिए। ज़्यादा जला देंगे तो जो तेल होगा वो थोड़ा तड़के जैसा स्मेल आएगा, जला हुआ स्मेल तेल में रह जाएगा। इसी तक हमको उबाल देके गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेना है। देखिए सभी चीज़ अच्छे से रस निकल के नारियल तेल में मिल गया है, फिर भी जला नहीं है। इसी को थोड़ा ध्यान में रखना चाहिए और आप पास में रह के तीन से चार मिनट के अंदर ये तेल प्रिपरेशन कर सकते हैं। थोड़ा ठंडा होने के लिए हम वेट करेंगे, उसके बाद छन्नी में छान लेंगे। जब ये तेल को हम छान लेंगे उसके बाद और एक सीक्रेट चीज़ में मिलाऊंगी, प्लीज़ वीडियो के साथ बने रहिए। ये सीक्रेट चीज़ मिलाने से ये तेल और ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाता है और सभी तरह का हेयर प्रॉब्लम सॉल्व होता है। बाल तो हमेशा मजबूत रहता है और सिल्की शाइनी भी बन जाता है। और एक ज़रूरी टिप्स ये आप लोगों को देती हूँ, और ये जो चीज़ अभी बच गया है उसको नहीं फेंकेंगे, उसको कभी भी वेस्ट नहीं करना है। ये बहुत अच्छा Hair Pack की तरह हम यूज कर सकते हैं, क्योंकि उसमें तेल रह जाता है, अच्छे से नहीं निकलता है। जब ये तेल हम छान लिए, जो चीज़ अभी बचा है उसको मैं कैसे यूज करती हूँ उसको आप लोगों को दिखा दूँगी। ये बचा हुआ चीज़ को मिक्सी जार में फाइन पेस्ट बना लेंगे। अभी जो मेरा बचा था मैं मिक्सी जार में ले रही हूँ और उसमें ऑलरेडी तेल लग के है, तेल जो हम छान लिए थे कुछ बचा हुआ उसमें है।
आप हेयर ऑयलिंग नहीं किए हैं, याद नहीं रह गया, आप नहीं कर पाए हैं, तो उसके साथ और थोड़ा सा तेल भी मिला के पेस्ट बना सकते हैं। नहीं तो जो भी तेल है है उसके साथ मैं नींबू निचोड़ दूंगी। यहाँ पे आधा नींबू मैं निचोड़ रही हूँ। आप नींबू निचोड़ देने से पानी का टेक्सचर हो जाएगा और अच्छे से पीस के पेस्ट बन जाएगा। ज़्यादा पानी मिलाने से क्या होगा, ये पतला भी हो जाएगा और बालों में अच्छे से हम नहीं लगा पाएंगे। नींबू निचोड़ने से और एक अच्छा काम होता है बालों पर। हमारे बालों में जो डैंड्रफ की प्रॉब्लम या स्काल्प में जो इचीनेस या स्काल्प में कुछ ज़्यादा डैंड्रफ के कारण जैसे छिलका निकल रहा है, ये सब प्रॉब्लम को ये जो Hair Pack है वो दूर करेगा। आप लोग उसको नहीं फेंकें। तेल बनाने के बाद ये जो बचा हुआ है उसको नींबू निचोड़ के या चाहो तो फ्रेश दही भी मिला सकते हैं, मिला के इस तरह पेस्ट बना लीजिए और शैम्पू करने से एक घंटे अच्छे से बालों पर लगा लीजिए और एक घंटे के बाद माइल्ड हर्बल शैम्पू से, जो शैम्पू आप यूज़ करते हैं, जैसे शैम्पू आपका बाल को ज़्यादा ड्राई ना करे उसी तरह का शैम्पू यूज़ करना चाहिए। शैम्पू करने के बाद आप अपने आप जान पाएंगे कितना अच्छा टेक्सचर आ गया है बालों में। ये तेल को कैसे हम यूज़ करेंगे मैं आप लोगों को बता रही हूँ अभी। तेल के साथ जो मैं नारियल तेल के साथ मिला के बनाई थी उसके साथ अभी मैं ऑलिव ऑयल एक चम्मच मिलाऊंगी। आपके पास जो भी ऑलिव ऑयल है आप मिला सकते हैं, नहीं तो आलमंड ऑयल भी मिला सकते हैं। आलमंड ऑयल की जगह आप कैस्टर ऑयल भी मिला सकते हैं। ये तीनों जो ऑयल हैं उसमें से एक चीज़ ये जो तेल homemade hair oil में प्रिपरेशन की हूँ उसके साथ आप मिला सकते हैं। मैं अभी ऑलिव ऑयल एक चम्मच मिला रही हूँ। ऑलिव ऑयल ज़्यादा ड्राई हेयर को मॉइस्चर करता है, डैमेज हेयर भी रिपेयर हो जाता है, हेयर फॉल की समस्या दूर होता है और बाल हमारा मजबूत बन जाता है। फास्टर hair growth और हेल्दी स्काल्प के लिए ये ऑलिव ऑयल बहुत अच्छा काम देता है। जब आप शैम्पू करेंगे उससे एक दिन पहले ये तेल को अच्छे से स्काल्प पर, लेंथ पर लगा लीजिए, हल्का हल्का मसाज करके एक दिन छोड़ दीजिए। नेक्स्ट डे को आप शैम्पू करने से ये बहुत अच्छा काम देता है।
और आज जो मैं आप लोगों को hair growth के लिए टिप्स बताई हूँ, ये Hair Oil प्रिपरेशन करके उसके साथ कैसे ऑलिव ऑयल मिला के हम लगा सकते हैं शैम्पू करने से एक दिन पहले, और जो बचा हुआ चीज़ को Hair Pack की तरह हम भी यूज़ कर सकते हैं। ये टिप्स आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा और बहुत इफ़ेक्टिव ये hair growth tips है। Hair growth के लिए जो भी टिप्स आप यूज़ करते हैं, कम से कम एक से दो महीना यूज़ करने के बाद बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। फ्रेंड्स, इस चैनल में बहुत सारे वीडियो हैं, हो सके तो उसको भी देख लीजिए। अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.